पॉलिसी बाजार पर एक करोड़ रुपए का टर्म लाइफ इंश्योरेंस केवल चार सौ पचास रुपए महीने से शुरू। वाह!
इस ट्विटर हैंडल ने बायो में खुद को समाजवादी पार्टी का आधिकारिक मीडिया सेल बताया है। साथ ही एक ट्वीट पिन किया है जिसमें महाभारत की विदुर नीति का एक श्लोक लिखा गया है, शटे शाट्यम समाचारेत, यानी दुष्ट के साथ दुष्टों जैसा व्यवहार। इस ट्वीट को पिन करने के बाद से इस हैंडल के जरिए यूपी BJP के कई नेताओं की जमकर क्लास लगाई जा रही है। जरा इस हैंडल द्वारा किए गए कुछ ट्वीट्स पर नजर डाल लेते हैं। BJP नेता राकेश त्रिपाठी ने एक ट्वीट में आजम खान का एक पुराना वीडियो शेयर किया जिसमें वो मुलायम सिंह यादव के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी करते हुए नजर आ रहे हैं, तो उन्हें सपा मीडिया सेल ने करारा जवाब देते हुए किन्नर पुत्र कह डाला। BJP प्रवक्ता मनीष शुक्ला जब मीडिया सेल के इस हैंडल के खिलाफ उतरे तो उन्हें इस हैंडल के जरिए दलाल बता दिया गया। ऐसे कई ट्वीट हैं जिनकी भाषा को लेकर BJP के कई नेता तमतमाए घूम रहे हैं। BJP प्रवक्ता राकेश त्रिपाठी का कहना है कि ये सब सपा प्रमुख Akhilesh Yadav के इशारे पर किया जा रहा है।
आज पूरी समाजवादी पार्टी में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं बचा है जो Akhilesh Yadav की इन गलतियों को पॉइंट आउट करे कि Akhilesh Yadav की ये टिप्पणियां अब विधि की परिधि को पार कर रही है। Akhilesh Yadav जी को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। वो किसी के परिजनों पर, किसी के वृद्ध मां बाप पर अगर गाली गलौज की टिप्पणियां करके इसको समाजवाद मान रहे हैं तो ये Akhilesh Yadav को भारी पड़ेगा।
खराब भाषा के प्रयोग को लेकर इस हैंडल द्वारा सफाई देते हुए लिखा गया है कि जब देश प्रदेश के सर्वोच्च पदों पर बैठे लोग अपनी पद की मर्यादा भूलकर नमूना, 50 करोड़ की गर्लफ्रेंड या टोटी चोर या दीदी ओ दीदी या फेक वीडियो शेयर करके जनता को गुमराह तथा विपक्षियों पर अभद्र टिप्पणियां करते हैं तो एक ना एक दिन बूमरैंग की भांति बैना वापस होना ही था।
हम लोग भाषाई गरिमा को समझते हैं, हम हमारे राष्ट्रीय नेता आदरणीय Akhilesh Yadav जी, लेकिन उन लोगों से, उस भारतीय जनता पार्टी से आप भाषाई सुचिता, भाषा की मर्यादा कैसे सीख सकते हैं? जिस भारतीय जनता पार्टी के सर्वश्रेष्ठ नेता ने ये कहा हो कि उनकी गर्लफ्रेंड 50 करोड़ की है, जो लोगों के गर्लफ्रेंड के, किसी के पत्नी के, किसी के बहन की कीमत लगाएं, उनसे आप भाषा कैसे सीख सकते हैं?
इस ट्विटर हैंडल के खिलाफ लखनऊ में दो एफआईआर दर्ज हुई हैं। हालांकि दोनों ही मामलों में पुलिस अभी जांच कर रही है। अब राजनीतिक लड़ाई जमीन से ज्यादा सोशल मीडिया पर लड़ी जाती है। सपा के कुछ नेताओं का कहना है कि BJP के हर छोटे नेता कार्यकर्ता ने Akhilesh Yadav को टोटी चोर तक बोला है, तो अब BJP की भाषा में उनको जवाब दिया जा रहा है। तो फिलहाल भाषाई मर्यादा बना के रखना जरूरी है, चाहे वो जमीन पर लड़ाई हो, चाहे वो सोशल मीडिया पर लड़ाई हो। लेकिन फिलहाल जो नेता हैं समाजवादी पार्टी के, वो ये कह रहे हैं कि उनको नहीं पता कि ये हैंडल कौन चला रहा है। नई दिल्ली से Saurabh Shukla की रिपोर्ट, NDTV India.